सो, आज हम बफर डेल्टा नेटवर्क की एनालिसिस करेंगे। तो पिछली बार हमने अनबफर डेल्टा के लिए मैंने बताया था किस तरीके से हम थ्रूपुट निकालते हैं। तो और उससे पहले हमने कुछ फंडामेंटल एक्सियम्स और थ्योरम्स डिस्कस की थी। तो बफर डेल्टा नेटवर्क में जैसे कि हम एक टाइम स्लॉट की बात करते हैं कि एक स्विच के अंदर पैकेट के इनपुट से आउटपुट में जाते वक्त यहाँ पे पैकेट आता है और यहाँ पर जाता है। तो ये जो है हम इसको एक टाइम स्लॉट बोलते हैं, इसको हम कहेंगे टी डिले, ठीक है। और हर स्टेज में ऐसा होगा, तो अगर के स्टेज हैं तो के इंटू टी डिले के बाद, जिसको हम मिन डी कहते हैं, तो अगर के स्टेज हैं तो इतने टाइम के बाद पैकेट इनपुट से आउटपुट पे जा सकता है, कम से कम इतना समय तो लगेगा, ठीक है। तो हम इस टी डिले को, ये चूँकि थोड़ा कठिन हो जाता है, इसको कंप्यूटर के ऊपर कंप्यूट किया जाता है, लेकिन उससे पहले उसका मॉडल बनाया जाता है, तो मैं उस मॉडल के बारे में डिस्कस कर रहा हूँ। तो टी डिले में हम दो प्रकार के डिले इसमें जोड़ लेते हैं। एक डिले होता है सिलेक्शन करने के लिए। सो अगर मेरे पास यहाँ दो पैकेट हैं, जैसे कि हमने पिछली बार जब पेट्रीनेट मॉडल देखा था, वहाँ पे दो पैकेट अगर इनपुट पे आते हैं तो कुछ समय लगता है, उसको सिलेक्शन प्रोसेस बोलते हैं, ठीक है। तो जब आपने सेलेक्ट कर लिया कौन से पैकेट को जाने देना है और कौन से को रोकना है, उसके बाद पैकेट को ट्रांसमिट करने में समय लगता है, उसको हम बोलते हैं टी पास, ठीक है। ये पैकेट इस टाइम के अंदर पहले बिट से रीड होता है और आखिरी बिट तक जाते जाते ये आउटपुट पोर्ट पे पहुंच पाएगा टी पास समय के अंदर। तो इसको आसान करने के लिए एक्चुअली ये दोनों नॉन ज़ीरो हो सकते हैं, दोनों ही ज़ीरो ना हो ऐसा पॉसिबल है। इस केस में हम सिमुलेशन के थ्रू थ्रूपुट को कंप्यूट किया जा सकता है, कंप्यूटेशनली नहीं कर पाएंगे उसके अंदर। तो हमें क्योंकि कंप्यूटेशनली करना है, ये भी कंप्यूटेशन भी प्रोग्राम के थ्रू होगी, तो हम इसके अंदर हम मान लेते हैं, सबसे पहला केस लेते हैं जब टी पास ज़ीरो होता है, ठीक है। इसी प्रकार टी सेलेक्ट को ज़ीरो करके भी कर सकते हैं, वो कहीं ज़्यादा आसान है उस तरीके से करना। और ये बीच वाला केस जो है जहाँ टी सेलेक्ट और टी पास दोनों होते हैं, इसको थ्रू सिमुलेशन के थ्रू कर सकते हैं। रिजल्ट दोनों के बीच में कहीं पर होना चाहिए, ठीक है। जो हम इस जब ये दोनों वैल्यू नॉन ज़ीरो हैं जब कंप्यूट करेंगे वो दोनों के बीच में कहीं होना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम मानेंगे कि जो शुरुआत के अंदर इस सिस्टम में कोई भी पैकेट है ही नहीं, ठीक है। पूरे स्विचिंग नेटवर्क में जो डेल्टा नेटवर्क है उसमें कोई पैकेट है नहीं।
ठीक है, और t is equal to zero पे हम पैकेट इनपुट पे लाना चालू करेंगे। हम चूँकि थ्रूपुट एनालिसिस कर रहे हैं मैक्सिमम थ्रूपुट तो वहाँ पे हम पैकेट हमेशा अवेलेबल रहेगा। जैसे कोई पैकेट आएगा पैकेट आगे को बढ़ता है तो उस वक्त इमीडिएटली दूसरा पैकेट मौजूद होगा। और जब आगे बाद जैसे कोई स्लॉट खाली होगा अगले स्टेज में तो हमें पीछे इंफॉर्मेशन मिलेगी पेट्रीनेट में जैसे मैंने बताया था पेट्रीनेट मॉडल के अंदर। और उसी समय पैकेट को आगे को मूव किया जाएगा और पीछे वाले स्टेज को बताया जाएगा कि अब आ, मेरा बफर खाली हो गया आप अगला पैकेट भेज सकते हो। ठीक है तो जो समय है उसको हम एक्चुअली इस तरीके से बताएँगे। के टाइम स्लॉट को हम इस तरीके से लिखेंगे। ये टी के टाइम इंस्टेंट पे शुरू होता है यहाँ पे। तो यहाँ पे ये टी के है इस पे पैकेट शुरू होता है केथ स्लॉट और टी के प्लस वन पे ख़त्म होता है। इसको हम केथ स्लॉट बोलेंगे और इसको हम लिखेंगे टॉ के। सो जो भी टी के होगा, ये इंटीजर मल्टीपल ऑफ़ हर टी डिले के बाद एक टाइम इंस्टेंट आएगा, ये वो है। तो के एक इंटीजर है जो कंटिन्यूसली बढ़ता रहेगा और उसके कॉरस्पॉन्डिंग ये पोजीशंस आती रहेंगी। और इनके बीच के टाइम स्लॉट को हम टॉ के बोलते हैं और टॉ के को हम इस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ये टी के इंस्टेंट के बाद शुरू होता है, टी के उसमें इंक्लूडेड नहीं है, ठीक है। इसका मतलब ये होता है यहाँ पे ये ओपन इंटरवल है तो टी के इंक्लूडेड नहीं है इस इंटरवल के अंदर, इसको टॉ के कहेंगे। टी के प्लस वन इसमें इंक्लूडेड है, क्लोज इंटरवल है यहाँ पे। ये जो ये वाला सिंबल बताता है क्लोज इंटरवल है, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं जब टी टॉ के जब होगा तो ये होना चाहिए टी के से बड़ा और टी के प्लस वन से छोटा। जब ये टाइम होगा तो हमारा इंटरवल टॉ के होगा। तो इसको हम चाहें तो एक मार्कोव चेन के थ्रू भी मॉडल कर सकते हैं, जो कि बट ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, तो इसलिए हम जनरली उस तरीके से नहीं करते हैं, तो हम तो कहीं सिंपल तरीके से करते हैं। तो हम ये लेस केस लेते हैं जब टी पास ज़ीरो है। तो ऐसे केस में मान लीजिए कि हम सबसे लास्ट के स्टेज की बात करते हैं, एन माइनस फ़र्स्ट स्टेज, अगर एन स्टेजेस हैं इसके अंदर तो तो ज़ीरो स्टेज होगी सबसे पहले की और लास्ट वाली की एन माइनस फ़र्स्ट होगी। दो आउटपुट हैं, मान लीजिए दो पैकेट आते हैं यहाँ पर, एन माइनस फ़र्स्ट स्टेज में हम मान लेते हैं दो पैकेट हैं यहाँ पर, हम टी पास की वैल्यू ज़ीरो उसको देख रहे हैं, तो इनका क्या होगा? तो इसको जब टाइम स्लॉट शुरू होगा तो इनको समय लगेगा कि हमें पता करने में कौन से पैकेट को बाहर की तरफ को भेजना है। अब हमें ये पता चल गया दोनों को इस तरफ भेजना है, तो जैसे टाइम ख़त्म होगा तो यहाँ तक हमने तय कर लिया दोनों को इस तरफ़ भेजना है। तो पहला पैकेट को इमीडिएटली मैं ट्रांसमिट कर सकता हूँ। टी पास की वैल्यू ज़ीरो है। टी सेलेक्ट पूरा समय ले लेता है तो ये पैकेट इमीडिएटली बाहर चला जाएगा। दूसरा पैकेट भी चूँकि तय कर लिया तो उसको भी ट्रांसमिट करने में मेरे को ज़ीरो समय लगेगा तो दोनों पैकेट एक साथ यहाँ पर जा पाएँगे। ये एन माइनस फ़र्स्ट स्टेज के अंदर होगा। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसके पीछे वाली स्टेट में जब यहाँ पर पैकेट है तो पीछे वाली स्टेट के अंदर ऐसा नहीं हो सकता है। ठीक है तो दोनों पैकेट टी डिले से डिले होंगे और एक साथ रिमूव कर दिए जाएँगे। ये लास्ट स्टेज के अंदर का एक ऑप्शन है। तो ये कभी भी परफॉर्मेंस को रेस्ट्रिक्ट नहीं करेगी। ये समस्या आएगी पीछे वाली स्टेट के अंदर। तो इसके पीछे जो हमारे पास स्टेज है एन माइनस टू स्टेज पे देखते हैं क्या होता है। तो इसका मतलब ये होता है एन माइनस टू स्टेज के ऊपर जो भी पैकेट इसके इसके पीछे वाली जो स्टेज होगी वो एन माइनस टू स्टेज होगी, जो इससे कहीं ना कहीं कनेक्ट होंगी। तो अगर इनके आउटपुट में कोई भी पैकेट होगा वो इमीडिएटली अगले स्लॉट के अंत में वो हमेशा ट्रांसमिट हो जाएगा। ठीक है? तो जो प्रीवियस स्लॉट में जैसे यहाँ ट्रांसफ़र हुआ इमीडिएटली सेलेक्ट होने के बाद, उसके बाद पूरा समय लगेगा सिलेक्शन होने में, उसके बाद वो अगले में जाएगा। तो इसमें हर ब्लॉक के अंदर हम एक्चुअली तीन स्टेप मानते हैं। मानना पड़ेगा कि अदरवाइज़ हम इसको सॉल्व ही नहीं कर पाएँगे। तो तीन स्टेप हम इसके अंदर नोट करते हैं। तो पहला स्टेप होता है स्विच जो है तीन फिक्टिशियस स्टेप के अंदर काम करता है। तो किसी भी टाइम स्लॉट के अंदर सबसे पहले तो जो पैकेट है स्टेप वन जब होगा, जब वो पैकेट उसके आउटपुट बफर से बाहर की तरफ़ को जाता है। ये पहला स्टेप वन होगा। ठीक, ये किसी भी टाइम स्लॉट में सबसे पहले होना चाहिए जब पैकेट हुआ। उसके बाद तीन सब स्टेप हैं। दूसरे स्टेप के अंदर पीछे वाले स्लॉट से कोई पैकेट इस खाली जगह में आएगा, इसको बोलते हैं स्टेप टू। इनपुट से आउटपुट में आने के लिए बोलते हैं इसको। तो ये दूसरे उसके बाद होगा। तीसरे स्टेप में कोई पैकेट पीछे वाली पीछे वाले स्विच से आपके इनपुट में आएगा, इसको स्टेप थ्री बोलते हैं। ठीक है इसमें एक ख़ास चीज़ नोट करने वाली है कि तीनों स्टेप, जब एक स्टेप एक स्टेज में चल रहा होता है तो कोई दूसरा स्टेप उसके अगली या पिछली स्टेज में चल रहा होता है। तीसरा स्टेप फिर उनके अगले या पिछली में से किसी एक स्टेज में चल रहा होता है। तो उसको समझते हैं थोड़ा। तो पहले मैं इन तीनों स्टेप को लिख देता हूँ। तो स्टेप वन के अंदर क्या होगा? पैकेट आउटपुट बफर से आगे चला जाता है या ट्रांसमिट हो जाता है। ये पहला स्टेप है। स्टेप टू होगा पैकेट इनपुट बफर से आउटपुट बफर में आ जाता है। और तीसरा स्टेप होगा पैकेट इनपुट बफर के अंदर। इनपुट बफर के अंदर आ जाता है। तो हम जैसे देखते हैं यहाँ पर कि मान लीजिए आप यहाँ जेथ स्टेज में हैं, अगली स्टेज जे प्लस वन है, ये इस तरीके से कनेक्टेड है, इसमें बीच में कॉमन बफर है, जे प्लस वन के लिए इनपुट बफर है और जे के लिए आउटपुट बफर है। ठीक है, ये पैकेट यहाँ से इधर जाता है जे प्लस वन के आउटपुट की तरफ़ को। तो इस समय हम देखेंगे कि यहाँ पे स्टेप वन हो रहा है जेथ स्टेज में, और J plus one stage stage में क्या हो रहा है, जे प्लस वन स्टेज में पैकेट इनपुट बफर से आउटपुट बफर में आ रहा है। तो इसको बोलेंगे स्टेप टू हो रहा है जे प्लस फ़र्स्ट स्टेज में, ये एक साथ हो रहा है। इसी तरीके से हम आगे देख सकते हैं कि अगर यहाँ पर जे रखें, यहाँ पर जे माइनस वन, ये मान लीजिए इस तरीके से जा रहा है, तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर हम नोट करेंगे जे माइनस वन में हो रहा है स्टेप वन, यहाँ पर हो रहा है स्टेप टू, यहाँ पर हुआ स्टेप थ्री। ठीक है, और तो यहाँ पे था स्टेप वन इस समय। जब जे में स्टेप वन होगा तो जे प्लस वन के अंदर स्टेप टू हो रहा होगा, जब जे के अंदर फिर उसके बाद स्टेप टू होगा तो उस समय जे प्लस वन में स्टेप थ्री होगा और जे माइनस वन में स्टेप वन होगा। और जब जेथ स्टेज के अंदर जब यहाँ पे स्टेप थ्री हो रहा होगा जेथ स्टेज में, तब यहाँ पर आपका स्टेप टू हो रहा होगा। तो ऑब्वियसली जब यहाँ पर स्टेप टू है तो स्टेप जे प्लस वन में उस समय स्टेप वन होना चाहिए उस समय। ठीक है, क्योंकि यहाँ स्टेप थ्री हो रहा है तो वहाँ पे स्टेप वन हो रहा होगा, क्योंकि जो भी पैकेट पिछले स्टेज के अंदर गया है वो आगे मूव करेगा। तो ये सिंक्रोनसली ऐसा चलते जाता है। तो अब इसको सॉल्व करने के लिए हमको पहले इनकी स्टेट्स डिफाइन करनी पड़ेंगी। हम इस चीज़ को रखेंगे कि पहला स्टेप होता है, दूसरा होता है, तीसरा होता है, इस तरीके से हम साइक्लिकली कंप्यूट करेंगे इसको। तो इसको फर्दर समझने के लिए हमें स्टेट्स को जानना होगा। जो इस two by two cross bar के टू बाई टू जो बेसिक एलिमेंट है उनमें क्या क्या स्टेट्स हो सकती हैं, क्योंकि हम स्टेट की प्रोबेबिलिटीज़ को कंप्यूट करेंगे और जब वो स्टेडी स्टेट में आ जाएंगी सारी की सारी कंप्यूटेशन करते हुए, तब हम बोलेंगे हमने उसको अचीव कर लिया है कि सॉल्यूशन को, और उस समय जो भी गणना होगी हमारी जो स्टेडी स्टेट में होगी उसके आधार पे हम थ्रूपुट को कैलकुलेट करेंगे। तो two by two cross bar के लिए स्टेट्स को निकालते हैं तो हमारी इस तरीके से आएंगी। मान लीजिए पहली स्टेट को हम बोलते हैं स्टेट वन, जब ना कोई पैकेट इनपुट पे है ना आउटपुट पे है। ठीक है, अभी हम खाली टू बाई टू स्विच को देख रहे हैं, इन स्टेट्स की प्रोबेबिलिटीज़ को हम बाद में यूज़ करेंगे ट्रांजिशन प्रोबेबिलिटीज़ के लिए। स्टेट टू में जब जाते हैं तो हम स्टेट टू डिफाइन करते हैं जब एक आउटपुट पे पैकेट है उसके आउटपुट बफर में, बाकी पे नहीं है। ठीक है, इस प्रकार चौदह टोटल स्टेट बनती हैं, तो मैं चौदह की चौदह आपकी ड्रॉ कर देता हूँ यहाँ पे। यहाँ पे दोनों में हमने आउटपुट ले लिया। आप ऑब्जर्व कर सकते हैं कि मैं एक सिस्टमेटिक तरीके से इसको स्टेट्स को इन्यूमरेट कर रहा हूँ। ठीक, तो अब अगली स्टेट में आते हैं, स्टेट नंबर चार। तो यहाँ पे एक पैकेट हम यहाँ लेते हैं, ये हुआ स्टेट चार। इसके अगले में आते हैं, ये हुआ स्टेट पाँच। इसके बाद फिर अगले में चलते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पैकेट कहाँ जाना चाहता है। ठीक है, जब इनपुट में है तो कहीं डायरेक्ट होगा, उस आधार पे स्टेट को तय करेंगे। तो अगर ये इसी तरफ जाना चाहता है जहाँ आउटपुट बफर में तो अलग स्टेट है, नीचे जाना चाहता है तो अलग स्टेट है। ठीक है, इसको स्टेट सिक्स बोलेंगे। इसी प्रकार जब आते हैं स्टेट सेवन पे, और इसके बाद जब देखते हैं इसके आगे, अब ये दो पैकेट, दो वाली सिचुएशन आ जाएगी जब दो पैकेट इनपुट में है। अब ये दोनों एक तरफ़ को जाना चाहते हैं, एक सिचुएशन ये होगी, इसको स्टेट एट कहेंगे। और इसके बाद आते हैं स्टेट नाइन पे, ये होगी स्टेट टेन। अब की बार एक पैकेट आउटपुट पोर्ट पे है, ये होगा स्टेट इलेवन। और अगला देखते हैं, ये होगा स्टेट ट्वेल्व। ठीक है, इसके बाद हम आते हैं तेरहवीं स्टेट पे। हम्म, यहाँ पे दो मेरे को लगाने चाहिए थे इनपुट पैकेट। तो अब हम दो पैकेट लगाते हैं, तो एक ही दिशा में जाएँगे तो ये होगा स्टेट तेरह, ये होगा स्टेट चौदह। ठीक है, तो हम यहाँ पे स्टेज को मान लेते हैं हमारे पास ज़ीरो से लेकर जे से रिप्रेजेंट करेंगे हम स्टेजेस को, ज़ीरो से लेकर एन माइनस वन तक होंगी स्टेजेस, तो इसलिए लेस देन लिखा है, लेस देन इक्वल टू नहीं लिखा है। ठीक है, zero to n minus one J की वैल्यू होगी। तो हम इसके बाद कुछ प्रोबेबिलिटीज डिफाइन करते हैं। ये होगी प्रोबेबिलिटी की टाइम स्टेप टॉ के के अंदर, ठीक है, तो के उसको रिप्रेजेंट करता है, टी के बाद जो भी टॉ के टाइम इंटरवल है उसमें जीरोथ स्टेप के बाद, मतलब जब वो शुरू होता है किसी भी टाइम स्टेप के अंदर सबसे पहले ज़ीरो होता है, पहले उसके बाद फ़र्स्ट स्टेप होगा, सेकंड होगा, थर्ड होगा, टाइम स्टेप खत्म हो जाएगा। तो ये फिर टाइम स्टेप ज़ीरो हो जाएगा अगले वाले टाइम के लिए। ये टॉ के है, ये टॉ के प्लस वन है।
तो यहाँ पे ज़ीरो हो जाएगा स्टेट। ठीक है, जस्ट इसके बाद फिर पहला स्टेप पूरा होगा, फिर दूसरा, फिर तीसरा, इस तरीके से होगा ये। तो यहाँ पे ज़ीरोथ के बाद क्या होगा? जे बताता है कौन सी स्टेज की मैं बात कर रहा हूँ, आई बताता है मैं कौन से स्टेट की बात कर रहा हूँ। तो ये कहता है कि ये प्रोबेबिलिटी है कि स्विच, ये switching element two by two जो है उसकी बात कर रहे हैं। Switch in state J is in state I at time T K, इसका मतलब ये होता है। तो इसी प्रकार हम और डिफाइन करते हैं P1 अब ये टाइम स्टेप वन हो चुका है, उसके बाद का है। तो ये कंप्यूटर में जो प्रोग्राम लिखा जाएगा जिसमें गणना की जाएगी, वहाँ पे ये स्टेट प्रोबेबिलिटीज़ काम आती हैं। ठीक है, सो ये है प्रोबेबिलिटी कि स्विच इन स्टेज जे, ये दूसरे वाला जो मेरा कैरेक्टर है ये बता रहा है आई जे के अंदर कि स्टेज जे की बात कर रहे हैं, is in state I in time interval tau k after step one. ठीक है, ये this one जो P1 लिखा है ये वन सिग्निफाई करता है स्टेप वन के बाद की बात कर रहे हैं। इसी प्रकार हम लिख सकते हैं P2 के बारे में। तो ये भी वही प्रोबेबिलिटी है, स्विच स्टेज जे में है, स्टेट आई में है, टॉ के इंटरवल के अंदर है, आफ्टर स्टेप टू है, खाली इतना ही फर्क होगा। इसी प्रकार P3 कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी जेथ स्टेज के अंदर स्विच स्टेट आई में है, टाइम इंटरवल टॉ के के अंदर आफ्टर स्टेप थ्री। ठीक है, इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, ये बराबर होगा अब पी ज़ीरो के के प्लस वन टाइम स्टेप के लिए। ठीक है, तीन टॉ के में पूरा हुआ, टॉ के प्लस वन वो ज़ीरो के बराबर हो जाता है और इसको हम यहाँ पे आई जे लिख सकते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हम बाद में ये इस्तेमाल होता है। तो अब आगे जाते हैं। अब हम कुछ चीज़ डिफाइन करेंगे एग्जिट प्रोबेबिलिटी, ट्रांजिशन प्रोबेबिलिटीज़ निकालने के लिए हमें चाहिए होता है। तो एक हम पैरामीटर डिफाइन करते हैं पी जे टिल्डा। ये सब कैलकुलेशन में इस्तेमाल होते हैं, इनको डिफाइन करना ज़रूरी है। ये प्रोबेबिलिटी कहलाती है कि कोई पैकेट जो कि स्विच के आउटपुट लिंक पे है, ठीक है, जो कोई पैकेट जो स्विच के आउटपुट लिंक पे है वो अगले स्विच में स्विच के आउटपुट पे चला जाता है, मतलब वो आउटपुट बफर को खाली कर देता है, आगे मूव कर रहा है टाइम स्लॉट टॉ के अंदर, इसकी प्रोबेबिलिटी है ये, है। कोई पैकेट जो स्विच के आउटपुट लिंक पर है टॉ के इंटरवल के अंदर अगले स्टेज के आउटपुट में चला जाता है, ये इसकी प्रोबेबिलिटी है पी जे टिल्डा। तो हम इसको यहाँ पे अगर लिखना होगा तो हम इसको एक कंडीशनल प्रोबेबिलिटी की पैकेट होना चाहिए, तो यहाँ पे हम लिखेंगे। तो अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो हम जेथ स्टेज की बात कर रहे हैं, तो ये डिफाइन होगा कि यहाँ पर स्टेट वन के बाद पैकेट यहाँ गया कि नहीं गया, जे प्लस वन के अंदर स्टेप वन के बाद जो प्रोबेबिलिटी है हम देखेंगे जो है कि कौन से के अंदर ये पैकेट बाहर की तरफ जा पाएगा या नहीं जा पाएगा। ठीक, तो ये वहाँ से निकाला जाता है। तो हम यहाँ पे मैं इसको अंग्रेजी में ही लिख देता हूँ, being in a state after step one at stage j plus one ये इंपॉर्टेंट है। स्टेप वन हो जाने के बाद स्टेप वन मीन्स यहाँ से पैकेट निकल चुका है स्टेप टू होने वाला है उसके लिए। तो यहाँ से पैकेट जा चुका है। स्टेप वन के बाद जे प्लस वन में कौन सी स्टेट है, वही तय करेगी कि जे के पैकेट जे का जो भी पैकेट है है कि नहीं और वो जाएगा कि नहीं, ये दोनों तय होते हैं इस पर तो ये probability being in state after step one at stage j plus one such that packet can move to output of stage j plus 1 switch. Means जब स्टेट स्टेप टू होगा j plus one के स्विच में तब क्या होगा? ये वो बता रहा है, उसमें वो पैकेट जाएगा, ये उसकी प्रोबेबिलिटी है। और कंडीशनल प्रोबेबिलिटी है तो यहाँ पे लिखेंगे प्रोबेबिलिटी की j plus one में स्टेप वन ख़त्म हो चुका है तो उसके बाद j के आउटपुट में कोई पैकेट होना चाहिए, उसकी प्रोबेबिलिटी क्या है? तो यहाँ पे लिखेंगे being in state after step one at stage j plus 1 such that a packet is there at the input port of j plus 1 stage switch. ठीक है तो इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर P n minus two tilde की बात करते हैं एन माइनस टू स्टेज पे ये श्योर शॉट वो पैकेट खाली होगा ही होगा, वो जाएगा ही जाएगा। ठीक है, इसका मतलब ये होता है। और एक और चीज़ हम रखते हैं क्यू जे टिल्डा ये बराबर होगा one minus P j tilde के। ठीक है, ये बाद में हमें ट्रांजिशन प्रोबेबिलिटीज़ और स्टेट ट्रांजिशंस के लिए काम आएगा। तो पी जे टिल्डा के एक्सप्रेशन को हम ड्राइव कर लेते हैं। पी जे टिल्डा होगा, ये एक बड़ी सी लाइन खींच लेते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि कि कौन कौन सी चीज़ें डिनोमिनेटर में जा सकती हैं। तो कौन कौन सी स्टेट है जहाँ पर हमें जे प्लस वन के इनपुट में कोई पैकेट होगा और वो मेरे आउटपुट पे बाई चांस हो वैसा। ठीक है तो मान लीजिए हम स्टेट वन की बात करते हैं।
तो स्टेट वन में क्या था? स्टेट वन हमारा ये था। स्टेट वन में कोई पैकेट है ही नहीं, ना इनपुट पे है। तो जे प्लस वन में अगर स्टेट वन में होगा तो पैकेट है ही नहीं इनपुट में तो हम उसको यहाँ लखी रख ही नहीं सकते क्योंकि हमने ये कंडीशन यहाँ रखी है कि प्रोबेबिलिटी कि आप उस स्टेट में हो स्टेप वन के बाद स्टेट जे प्लस वन में सच that कोई पैकेट हो वहाँ पे, जो कि जे प्लस वन स्टेज के स्विच के इनपुट पे हो, वही आपके आउटपुट से पैकेट जाने की प्रोबेबिलिटी को निर्धारित करेगा। कंडीशन आपका पैकेट आपके वहाँ पर हो। तो यहाँ इसको हम इंक्लूड नहीं कर सकते हैं ज़ीरो को तो ज़ीरो नहीं होगा। ठीक है तो ये पी जे टिल्डा में कंट्रीब्यूट नहीं करता है। अब चलते हैं दो या तीन पे। तो दो के अंदर हमारे पास एक पैकेट है इस तरफ़ आउटपुट में, दूसरे में भी आउटपुट में दो हैं, ये दो और तीन है। ये भी डिनोमिनेटर में नहीं डाल सकते हैं क्योंकि जे प्लस वन के स्टेट की बात कर रहा हूँ और इस स्टेट में अगर जे प्लस वन में स्विच है तो जे स्टेज के स्विच के आउटपुट पे कोई पैकेट है ही नहीं तो उसको न्यूमरेटर में डालेंगे क्यों? क्योंकि वहाँ पैकेट होते हुए उसके जाने की प्रोबेबिलिटी को कंप्यूट करना है तो ये भी हम नहीं डालेंगे। दो तीन को चार पे जाते हैं। मैं खाली पीजे के लिए काम करूँगा इस तरीके से और फिर आगे वाले में हम देखेंगे किस तरीके से इसको छोटा कर सकते हैं। तो जब स्टेट फोर की बार आती, बात आती है फोर्थ स्टेट में, यहाँ पे अगर जे प्लस वन के इस स्टेट में है तो पैकेट होगा, लेकिन मेरा स्विच यहाँ पे भी कनेक्ट हो सकता है और यहाँ पे भी कनेक्ट हो सकता है। अगर मैं यहाँ पे कनेक्ट हुआ तो मेरे आउटपुट में पैकेट नहीं है, दूसरी तरफ़ है। तो अगर इस स्टेट की प्रोबेबिलिटी मेरे को मालूम है तो उसके आधे को ही मैं ले सकता हूँ, ठीक है। तो हम उसके आधे को ही लेंगे तो हम यहाँ पे लिख देते हैं half step one J plus one stage की बात कर रहे हैं हम लोग। फोर्थ स्टेट है जे प्लस वन स्टेज है और केथ टाइम इंस्टेंट है, ठीक है। अब इस केस में एक और चीज़ हम देखेंगे, ये पैकेट सर्टेनली जब स्टेप टू यहाँ पे एग्जीक्यूट होगा और जेथ स्टेज के अंदर स्टेप वन एग्जीक्यूट होगा, ये पैकेट सर्टेनली आउटपुट में जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, आउटपुट खाली है इसका। तो ये न्यूमरेटर के अंदर भी हम इसको डालना होगा, ठीक है। तो ये भी लेकिन आधा ही हो सकता है, जितनी प्रोबेबिलिटी नीचे है उतनी ऊपर जा सकती है। तो P1 four J plus one K, ठीक। अब इसके अगले में आते हैं स्टेट फाइव में। स्टेट फाइव के अंदर हमारे पास सिचुएशन है इस तरीके से कि ये पैकेट इधर ही जाना चाहता है। इस केस में पैकेट तो है लेकिन वो पैकेट जा नहीं सकता है, क्योंकि मेरा इनपुट ये भी हो सकता है और मेरा आउटपुट ये भी हो सकता है और ये भी हो सकता है जेथ स्टेज में। So only with half probability, आधी प्रोबेबिलिटी के साथ ही ये पैकेट मेरे आउटपुट पोर्ट में होगा, तो इसलिए यहाँ पे उसको लिख लेते हैं।
वन के बाद स्टेट है पाँच और के टाइम स्टेप है जे प्लस वन स्टेज है, लेकिन इसको हम न्यूमरेटर में नहीं डालेंगे क्योंकि पैकेट जा नहीं पा रहा है। हमें पैकेट जाने वाले इंस्टेंसेस को ऊपर लिखना होगा। इसके बाद अगले पे आते हैं, छठे वाले स्टेट में। छठे स्टेट में हमारे पास ये सिचुएशन है। तो ये भी आधी प्रोबेबिलिटी के साथ ही नीचे होगा, लेकिन पैकेट सर्टेनली आउटपुट पोर्ट की तरफ़ जाएगा। तो इसको यहाँ पे हम लिख लेते हैं। P one six J plus one K P one six J plus one K इसी प्रकार हम जाते हैं, ये छः था। अब सात को देखते हैं। सात में भी एक पैकेट है, लेकिन ये ब्लॉक्ड है, ये कहीं जा नहीं सकता तो खाली डिनोमिनेटर में आएगा, लेकिन न्यूमरेटर में नहीं जाएगा। सात नंबर। और ये भी चूँकि एक ही पैकेट है, एक ही इनपुट पे, दूसरे पे नहीं है तो आधा लिखा जाएगा यहाँ पे, क्योंकि मैं जेथ स्विच, जेथ स्टेज का स्विच किसी भी इनपुट पे कनेक्ट हो सकता है। तो इसको लिखेंगे P one seven J plus one K, numerator में इसको नहीं लिखा जाएगा। अब हम आते हैं आठवें पे। तो हम देखें हमने आठवां स्टेज क्या लिखा था। तो आठवें के अंदर दोनों एक ही तरफ़ को जा रहे हैं, तो ये इस तरफ़ होगी सिचुएशन, ये आठवां है। तो यहाँ पे श्योरली जब भी मैं किसी भी इनपुट से कनेक्ट करूँ पैकेट होगा मेरे आउटपुट में, तो यहाँ पे अब हाफ़ नहीं होगा, पूरा लिखा जाएगा ये P one eight J plus one K. But एक ही पैकेट जा पाएगा, एक केस में नहीं जा पाएगा, तो आधी प्रोबेबिलिटी है पैकेट को जाने की, तो यहाँ पे हम हाफ़ लिख देंगे इसको P one eight J plus one K. इसी प्रकार हम जाते हैं नौ पे, ठीक है, नौ में दोनों पैकेट चले जाएँगे, तो यहाँ पे P one nine J plus one K, और अब चूँकि दोनों पैकेट ही जाएँगे तो सेम प्रोबेबिलिटी ऊपर भी आ जाएगी, आधी नहीं आएगी इस बार। इसी प्रकार अब हम जाते हैं दस के ऊपर, हमारे पास टोटल चौदह स्टेट्स हैं, सो दसवीं स्टेट हमारे पास है ये।
ये इस केस में कोई भी पैकेट आउटपुट की तरफ़ को नहीं जाएगा तो ये एग्जिट में प्रोबेबिलिटी में इंक्लूड नहीं होना चाहिए बट डिनोमिनेटर एक प्रोबेबिलिटी के साथ क्योंकि दोनों में से कोई भी input J plus jth stage के स्विच से कनेक्ट हो सकते हैं। तो इसको यहाँ पे हम लिख देंगे P one ten J plus one K but ये न्यूमरेटर के अंदर नहीं लिखा जाएगा। ठीक है, स्टेट 11 की बात करते हैं। स्टेट 11 में सिचुएशन इस तरीके से एक ही पैकेट जा पाएगा, एक नहीं जा पाएगा। तो यहाँ पर तो ये पूरा का पूरा लिखा जाएगा और यहाँ पर हो जाएगा हाफ़। ठीक है, अब स्टेट 12 की बात करते हैं, ये 10 था, ये 11 था, अब 12 पे आते हैं। तो इस तरह सारी स्टेट्स हमको न्यूमरेट इन्यूमरेट करनी पड़ेंगी। और इसमें देखेंगे मैं एक तरीके से इसको कर रहा हूँ, सिस्टमेटिक प्रोसेस के थ्रू मैं फॉलो कर रहा हूँ। तो बारहवें पे जब जाते हैं तो एक ही पैकेट जा पाएगा, जबकि दोनों पे है तो यहाँ पे हम डिनोमिनेटर में लिखा जाएगा पूरा P one twelve J plus one K, यहाँ पर हो जाएगा इसका आधा। ऐसे अब हम थर्टीन पे जाते हैं, अब हमारे पास दो ही स्टेट बची हैं। ये खाली डिनोमिनेटर में आएगा, न्यूमरेटर में जा ही नहीं सकता है, कोई पैकेट इनपुट से आउटपुट पे नहीं जा पाएगा जे प्लस वन स्टेज के स्विच में। तो इसको लिखेंगे P one thirteen J plus one K। इसी प्रकार चौदहवें स्टेट के लिए होगा, तब भी ऐसा ही होगा पी वन चौदह जे प्लस वन के। ये मेरा एक्सप्रेशन बना पी जे टिल्डा का, एग्जिट प्रोबेबिलिटी का, ये जेथ स्टेज के अंदर। तो इसी प्रकार अब हमें चाहिए होगा P J bar. P J bar arrival के लिए होता है, तो हम पी जे बार को कंप्यूट करते हैं, ठीक है। तो पी जे बार जो होता है ये है प्रोबेबिलिटी कि कोई पैकेट जो कि जे माइनस वन स्टेज के इनपुट लिंक है वहाँ से आपके पास आएगा, ठीक है। ये होगा इस, आपके लिए स्टेप थ्री, जबकि उसके लिए होगा स्टेप वन के बाद की सिचुएशन। इस स्टेप वन के बाद की सिचुएशन बताएगी कि आपके पास पैकेट आएगा कि नहीं आएगा। तो ये बेसिकली इस तरीके से है, पीछे स्विच है जे माइनस वन। तो यहाँ पे जो स्टेट होगी, ये जो ट्रांजिशन जो करता है, ये स्टेप टू हो रहा होगा यहाँ पर।
तो उस समय आपका स्टेप थ्री हो रहा होगा। तो स्टेप वन के बाद इसकी स्टेट क्या है वो डिसाइड करेगी कि स्टेप थ्री में आपके पास पैकेट आएगा नहीं आएगा। तो हमें वो सारी सिचुएशन जहाँ इनपुट में पैकेट है जो आपके पास आ सकता है, पहली चीज़ वो होना चाहिए कि आपका ये स्लॉट खाली होना चाहिए। अगर ये भरा हुआ है तो पैकेट आ ही नहीं सकता, उनको इंक्लूड नहीं करना है डिनोमिनेटर में। तो इसको हम डिफाइन करते हैं उसी तरीके से कि प्रोबेबिलिटी की पैकेट इनपुट लिंक जो है आपका जे माइनस वन स्टेज के स्विच का, ये बफर के अंदर जो करंट स्टेज है जेथ स्टेज उसके इनपुट बफर में, एंड ये होगा टाइम इंटरवल टॉ के के अंदर। तो इसको हम लिखेंगे प्रोबेबिलिटी दो तरीके से कि जो स्विच है in j minus one stage, switch is in a state after step 1 such that a packet can go from input link to output link. So j minus 1 stage में स्टेप वन के बाद ऐसी सिचुएशन है कि पैकेट इनपुट से आउटपुट की तरफ़ को आ सकता है, जिससे कि अराइवल हो जाएगा जे जेथ स्टेज के इनपुट लिंक के अंदर। ठीक, ऐसा होना चाहिए। और इसके नीचे लिखेंगे, ये कंडीशन है कि ये खाली होना चाहिए एक्चुअली। तो प्रोबेबिलिटी की of in j minus one state stage switch ऐसी स्टेट के अंदर है स्टेप वन के बाद कि output buffer of j minus one stage switch is empty.
खाली है ये वाला, इसकी प्रोबेबिलिटी। तो इसको भी कंप्यूट कर सकते हैं इसी तरीके से हम। तो हम इसको देख लेते हैं एक बार। तो वैसे ही बड़ा सा लिखना पड़ेगा और मैं वापस वहीं पे जाता हूँ और वहाँ से हम उन स्टेजेस को लिख सकते हैं और यहाँ पे शो कर सकते हैं। तो स्टेज वन की बात करते हैं। तो स्टेट वन के अंदर तो जे माइनस वन में अगर वो इस स्टेट के अंदर है तो आउटपुट तो खाली है, दोनों आउटपुट खाली हैं तो 100 परसेंट मेरा आउटपुट खाली होगा, लेकिन कोई पैकेट आएगा नहीं। तो ये डिनोमिनेटर में तो होगा लेकिन न्यूमरेटर में नहीं होगा। तो हम इसको लिख लेते हैं। ठीक है, तो ये होगा पहली स्टेट पी वन वन, क्योंकि दोनों आउटपुट खाली हैं इसलिए इसको आधा नहीं लिखेंगे। जे माइनस वन के स्टेट के बाद ये न्यूमरेटर के अंदर नहीं इंक्लूड किया जाएगा। ठीक है, अगले में जाते हैं। तो स्टेट टू को देखते हैं। स्टेट टू के अंदर अगर ये सिचुएशन है तो कि एक ही आउटपुट खाली होगी, एक भरी हुई है, तो इसको आधा ही इंक्लूड करेंगे और कोई पैकेट तो खाले वाले से, खाली वाले से कनेक्ट होने के लिए मेरे को आधी प्रोबेबिलिटी चाहिए। ठीक है, मेरे इनपुट में जेथ स्टेज के स्विच में इनपुट खाली होनी चाहिए, लेकिन कोई आउटपुट से आएगा नहीं तो ये न्यूमरेटर में नहीं इंक्लूड होगा। तीन वाले केस को हम इंक्लूड नहीं कर सकते डिनोमिनेटर में, कोई भी आउटपुट खाली नहीं है। तो तो जे स्टेज के स्विच के इनपुट बफर के खाली होने की संभावना ज़ीरो है, तो इसको डिनोमिनेटर में नहीं डालना है। तो टू को डालेंगे आधे से, तो डालते हैं इसको, तो इसको हाफ लिखेंगे P one K two J minus one. ठीक है, और चूँकि कोई नहीं आएगा, तीन वाली स्टेज को हम यहाँ पे नहीं डालेंगे। तो फिर चलते हैं यहाँ पे देखते हैं चार में। अगर हम चौथी स्टेट में हैं तो हम दोनों में से किसी भी खाली वाली आउटपुट पे कनेक्ट हो सकते हैं, जेथ स्टेज का स्विच। लेकिन आधी बारी ऐसा होगा कि पैकेट आएगा, बाकी आधी बार वो पैकेट नहीं आएगा उसके ऊपर। तो इसको पूरा लिखना पड़ेगा, लेकिन ऊपर हम इसको आधा लिखेंगे। तो P one four J minus one K, और यहाँ पे हो जाएगा आधा, क्योंकि एक ही आधे ही केसों के अंदर पैकेट आ पाएगा। ठीक, तो इसी प्रकार आगे बढ़ते हैं। तो अब आते हैं पाँच के ऊपर। तो पाँच वाले में देखेंगे तो आधे टाइम ही मैं इससे कनेक्ट हो पाऊँगा, खाला खाली होगा मेरा इनपुट बफर। जेथ स्टेज के स्विच को अगर मैं कंसिडर कर रहा हूँ, और कोई पैकेट नहीं आएगा तो ये डिनोमिनेटर में जाएगा हाफ के साथ, तो हो जाएगा half P one five J minus one K. अब जाते हैं छः पे।
छः को देखते हैं, छः में भी आधे के साथ होगा और पैकेट आएगा। सो वो भी आधी प्रोबेबिलिटी के साथ होगा, क्योंकि दोनों तरफ़ तो हम वैसा करते हैं छः के लिए। Half P one six J minus one K यहाँ पर हो भी हो जाएगा half P one six J minus one K. अब सात के लिए देखते हैं। सात में आते हैं तो कोई भी आउटपुट खाली नहीं है तो इसको इंक्लूड नहीं करना है, ना डिनोमिनेटर में ना न्यूमरेटर में। पाँच वाले केस में सात के बाद आते हैं आठ पे। आठ पे दोनों खाली हैं तो इसको पूरा इंक्लूड करेंगे, लेकिन पैकेट एक ही आ पाएगा इसके अंदर। ठीक है। सो हाफ़ के टर्म के साथ ये न्यूमरेटर में जाएगा और फुल के साथ डिनोमिनेटर में जाएगा आठ में। तो इसको लिखेंगे P one eight J minus one K और यहाँ पर हो जाएगा हाफ़ पी वन के आठ जे माइनस वन। इसी प्रकार अब जाते हैं नौवें के ऊपर देखने के लिए। तो नौवें केस में ये पूरे दोनों पोर्ट खाली हैं और दोनों के दोनों ही आएँगे तो ये P nine P one K nine J minus one numerator में भी होगा, डिनोमिनेटर में भी होगा, इसको दोनों जगह लिख लेते हैं। P one nine J minus one K और ये पूरा का पूरा यहाँ पर भी जाएगा क्योंकि पैकेट हर हाल में मिलेगा अगर आप इस स्टेट में हैं तो। ठीक है, अब जाते हैं दसवें पे। सो दसवें के जब देखते हैं तो आधी प्रोबेबिलिटी के साथ यहाँ पर होंगे, जबकि ये न्यूमरेटर में नहीं आएगा, कोई पैकेट आएगा ही नहीं। तो हम यहाँ पे हाफ़ के साथ इसको लिख लेते हैं। Half P one ten J minus one, numerator में नहीं आएगा ये। ग्यारह को देखते हैं, ग्यारह में आधे के साथ लिखना है और उसी आधे के साथ पैकेट भी आएगा, ये भी गारंटी है। तो half P one eleven J minus one K, half P one eleven J minus one K. ठीक है, इसके बाद आते हैं ट्वेल्थ के ऊपर। तो बारहवें में भी ऐसा ही होगा, हाफ यहाँ पर है और एक ही पैकेट मिलेगा, तो ये भी इसी प्रकार लिखा जाएगा। अब जाते हैं तेरहवें के ऊपर। तेरहवें में कोई भी ये आउटपुट पोर्ट खाली नहीं है तो ये नहीं इंक्लूड होगा और चौदह भी इंक्लूड नहीं होगा। ठीक है, तो ये एक्सप्रेशन मेरा बना पी जे बार के लिए, अराइवल प्रोबेबिलिटी के लिए। इसको भी हम लोग यूज़ करेंगे।
ट्रांजिशन प्रोबेबिलिटीज निकालने के लिए। ठीक है, और इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ है कि पी ज़ीरो बार की वैल्यू होगी 1.0, पैकेट इमीडिएटली आ जाएगा जैसी कोई पैकेट आगे मूव करता है, और किसी भी जगह पे Q J bar will be equal to one minus P J bar, because मैं क्यू जे बार और पी जे बार दोनों का इस्तेमाल करूँगा। तो इसके साथ अभी मैं इस लेक्चर को, इस इंटरेक्शन को यहीं पे समाप्त करता हूँ। अगले वाले के अंदर अब हम ट्रांजिशन प्रोबेबिलिटीज़ के बारे में बात करेंगे, ट्रांजिशन मैट्रिक्सेस निकालेंगे और उसके बाद कैसे कैलकुलेशन होगी वो बताएंगे।